अध्याए एट देख रहे है स्थानिय शासन लोकल गवर्न्मेंट्स तिहत्तरवा संशोधन जो पंचायती राज विरस्था जिसके बारे में हमने काफी बात की थी तो तिहत्तरवा संशोधन जो है ये पंचायती राज विरस्था के बारे में है इसमें त्री स्तरीय बनावट से शुरू करते हैं त्री मतलब होता है तीन स्तर मतलब होता है लेवल तो यह तीन लेवल कुन-कुन से है अब जितने भी प्रदेश है उसमें जो भी हम प्रदेशों की बात करने हैं प्रविंसेस हमारे पास है उसमें पंचायती राजवियस्ता का धाचा या कहे फ्रेमवर्ग तीन लेवल का है सबसे नीचे, सबसे नीचे यानि कि यहाँ पर ग्राव पंचायत आती है यहाँ पर ग्राव पंचायत आती है यहाँ ग्राव पंचायत के में क्या हो सकता है या तो एक गाउं हो, बड़ा गाउं हो या छोटे-छोटे दो-तिन गाउं हो यह जो middle star है यहाँ पर क्या आता है इसको हम कहते है जो मध्यवर्ती star याने की जो बीच का पाइदान या level देख रहे हैं, पाइदान मंडल यह है, इसको कहते है block, क्या कहते हैं, block हिंदी में इसको क्या कहेंगे तालुका हिंदी में इसको कहा जाएगा तालुका तो यह जो तालुका है, जो प्रदेश छोटे आकार में होते हैं, वहाँ मंडल या तालुका पंचायत यानि जो मध्यवर्ती स्थर है उसको बनाने की जुरूरत नहीं होती जहांपर अगर छोटे प्रदेश है छोटे स्टेट्स है वहाँ पर इनके अशक्ता नहीं होती अब सबसे उपर आ जाएए आप सबसे टॉप पे जो है वहाँ है आपका जिला पंचायत तो तीन लेवल पे फिर से बताता हूँ आपको पहला दूसरा तीसरा पहले लेवल पे आपका आगया सबसे टॉप लेवल पे आगया है यहाँ पर जिला पंचायत उसके बाद जो मिडिल लेवल पे आता है उसको हम मंडल कहते हैं ब्लॉग कहते हैं या फिर तालूका कहते हैं और जो थर्ड लेवल है सबसे लोवर लेवल पे जिसमें एक या एक से जादा गाउं आ सकते हैं इनको कहा जाता है ग्राम पंचायत तो जो 73 संशोधन हुआ अमेंडमेंट जो हुआ ग्राम सभा अनिवार रूप से बनानी जानी चाहिए इसमें क्ल पंचायत को ले लिजे यहां जितने भी मददाता है इस पंचायती हलके में या इस इलाके में जितने भी मददाता के रूप में हर एक आदमी है जो व्यस्क है वो अपने आप ग्राम सभा का मेंबर हो जाता है ऐसा नहीं कि ग्राम सभा जो है जो एक मीटिंग कह सकते हैं इ जो वहां के व्यस्क होते हैं उस इलाके के और जो मतादा सुची में या मतादा के रूप में दर्ज हो तो अपने आपको इस ग्राम सभा के मेंबर हो जाते हैं ध्यान रखें कि ग्राम सभा की भूमी का और इसके कायर का फैसला कौन करेगा मालिजे ये तमिलनाणू है तो तमिलनाणू की का प्रशासन करेगा यहां की स्टेट करेगी ठीक लेकिन क्लेर बात यह हो गई कि 73 संशोधन में ग्राम सभा बनाना है ही है जरूरी है बिलकुल अब चुराओं कैसे होगा अब ये जो तीन लेवल बताए या जो ग्राम सभा ब हम डायरेक्ट इलेक्शन करते हैं इन लोगों का हर पंचायती निकाय जो भी पंचायत जहां पर है उसकी अवदी होती है पांच साल कितनी होती है फाइव ये और यदि यह जो प्रदेश की सरकार है जैसे मैंने अब तमिलनाणू का एक्जामपल लिया इसकी सरकार पांच स नहीं हुए इस निकाय को बने हुए निकाय का नाम दूँगा इन सबको मैं निकाय कहूंगा जिसे हम स्थानी निकाय कहते हैं तो पांच साल से पहले अगर इनको भंग कर दिया जाए किस भी कारणवश तो छे मेने के अंदर ये बिलकुल कानूनी है छे मेने के अंदर दु तो क्योंकि अब सारी चीज़े 73 वे संशोधन के बाद ये हो चुकी है कि उस इलाके का जो प्रबंदन है वो पंचायत करेगी तो जरूरी ये था कि पहले आपने देखा कि अगर पंचायती संस्ताओं को भंग करने के बाद भी ऐसा कोई कारून नहीं था प्रावधा नहीं था 73 वे संशोधन के पहले कि अगर में भंग करती तो भंग चली आ रही एक साल दो साल पांच साल लेकिन अब ऐसा नहीं है पंचायती ये जो जितने में स्थाई निकाए हैं इसमें 6 मेरे के अंदर आपको चुनाओ कराने ही कराने अब जैसे आप जो पंचायती संश्थाए हैं एक इलाका ले लेते हैं यहाँ पर एक तिहाई सीटे जो है महिलाओं के लिए आरक्षित है इसका मतलब 33% 33% है एक तिहाई महिलाओं के लिए आरक्षित है इसके अलावा शेडूल कास्ट, शेडूल ट्राइब, अनुसुचित जाती, अनुसुचित जाती के लिए भी आरक्षिन है जो स्थानी निकाये हैं उनकी जहाँ भी चुनाओं होंगे वहाँ पर S.C.S.T. की सीट होंगी और 33% जो सीट है वो महिलाओं के लिए है और ये किस हिसाब से है ये इनके अनुपात में है जो जैसे 33% तो महिलाओं के लिए होगी एक तिहाई वो तो फिक्स हो गया लेकिन S.C.S.T. का कैसे होगा इनका कितना परसंट होगा ये वहाँ की जो जनसंख्या है मतलब S.C.S.T. की जो जनसंख्या है उनके हिसाब से प्रपोर्शन में जैसे मालीजे 10 सीटे है और 100 सीटे है मालीजे और 20 प्रतिशत S.C. है 10 प्रतिशत S.T. है तो 2 सीटे S.C. की हो जाएगी और जैसे 20 प्रतिशत अगले तो 20 होगी अगर 20 प्रतिशत SC है दस प्रतिशत ST है तो दस सीटें उनके लिए हो जाएगी ऐसा आपका रुपांथ चलेगा वाप लिकिन एक और चीज़ है अगर किसी एक स्टेट में SCST नहीं है लेकिन OBC बहुत जादा है Other Backput Class में जो लोग आते है तो अगर सरकार सही समझे उस प्रदेश सरकार के उपर है कि अगर वो सही समझे एक तो OBC आपने पिछले वर्ब को भी आरक्षन दे सकती है तीन स्टर जों में आपको बताया ये हर लेवल तक आरक्षन दिया गया है ऐसे नहीं कि किसी एक लेवल पर दिच्छी लेवल तक दिया गया है केवल जो सामाने शेडी है जैसे जो जनरल सीट है जनरल सीट होती है जहां पर S.C.S.T. कर नहीं है इनकी सीटों पर ही महिलाओं का एक तिहाई आरक्षन नहीं दिया गया है बलकि जहां S.C.S.T. है जहां कि S.C.S.T. सीट है वहाँ पर भी महिलाओं को एक तिहाई आरक्षन दिया गया है ध्यार रखिए बैसे बताता हूँ कि यह 33% तो पूरे जो भी स्थारी निकाय है उसमें आपको 33% महिलाओं मिलेंगी यहां पर S.C.K. लोग आ सकते हैं लेकिन इसमें भी हर जगा एक तिहाई इन S.C. में भी एक तिहाई महिलाओं का आरक्षन को फॉलो करना पड़ेगा यहां पर भी विदस्ता है इसका मतलब यह हो गया कि कोई भी एक सीट में अगर महिला इमिद्वार है यानि वो फीमेल हो महिला हो और साथ में S.C.S.T. को बिलॉंग करती हो आरक्षित हो तो वो भी आ सकते है और इसने हमने कही बार देखा कि सर्पंच सर्पंच जो होता है किसी एक ग्राम पचायत का वो दलिद भी हो सकता है आदिवासी भी हो सकता है और साथ में महिला भी हो सकता है एक महिला जो दलिद है आदिवासी है वो भी एक पचायत को लीड कर सकती है करती है कर रही है अब ये विशे जो हैं अलग अलग विशे हमने जैसे तीन हमारी लिस्ट है Union List, State List और Conqueror List तो ऐसे विशेओं का स्थाना अंतरण मंदर यहां से वहां गए वो तो ऐसे 29 विशे थे जो पहले आते थे State List में अब इनको समिधान की जो ग्यारवी अनुसूची में दर्च कर लिए गए है यह तो यह जो विशे है इसमें पंचायती राज संस्थाओं को हस्तांतरण दर्ण किया जाना है जो भी पंचायती है उनको ले जाना पड़ाएगा कहां पर? उस जगह पे जहां पर इन पर कानून बन सके तो इन कारें का जो वास्तविक हस्तांतरण है वो किसके उपर है? वो स्टेट के उपर है? वो स्टेट करेगा? कि भई इस चीज को यहां लाया जाए तो प्रदेश का प्रदेश स्टेट फैसला करेगा कि यह जो 29 विशे है इसमें से कितने इनको स्टेट लिस से स्थानी निकायों में या निकायों के हवाले करने है क्योंकि ये स्टेट लिस्ट में आ चुके है ना 29 के 29 स्टेट लिस्ट में आ गए है अब इन में कितने जो है हस्तानतरित करने है स्थानी निकायों में ये स्टेट का काम है स्टेट देखेगा इसको अब अनुछे 243 जी इसमें जो पंचायत की शक्ती है उनकी अधिकार है उनकी जो responsibility उतरदायत्यु है किसी भी देश की विधाय का कानून मनाकर ग्यार्वी अनुसूची में दर्ज मामलों में पंचायत उनको ऐसी शक्ती वर प्रदान कर सकती है ग्यार्वी अनुसूची में आ गया अब वो सिधा स्थाने निकाई के हिसाब से किया जा सकते है जैसे यह देखिए कुछ example देखिए इसमें कि ग्यार्वी अनुसूची में क्या दिया गया है ग्यार्वी अनुसूची में अब भारत में ऐसे अनेक प्रदेश है जहाँ पर आदिवासी संख्या बहुत जादा है तो लेकिन वहाँ पर यह जो 73 संशोधन है वो नहीं लगता उससे अलग रखा गया है 73 संशोधन ऐसे छेत्र जो ट्राइबल एरियाज है वहाँ पर नहीं लगाया गया तो 1996 में एक अलग अधिनियम बना अलग कानून बना समझ दिजे और फिर उसके बाद वो छेत्र जहाँ पर ऐस ट्राइबल एरिया है शिलूल ट्राइब्स हैं उनको फिर इस दाइरे में शामिल किया गया होता यह है कि जो ट्राइब्स हैं वो जंगल से जादा जुड़े हैं वहां के संसादनों को यूज भी करते हैं उनका देखरी भी करते हैं उनकी जितने भी रिती रिवाज हैं वो जंगलों के आसपास या उसी एरिया में हैं तो इसलिए इनके अधिकारों की रक्षा करने के लिए ऐसा किया गया कि इनको 73 में से दूर रखा गया और एक अलग से अधिनी मनाया गया जिसमें इनको इंक्लूड किया गया अच्छा ऐसे इलाकों की जो ग्राम सभा है उसको ज़्यादा पावर दिया गया है और जो निर्वाचित ग्राम पंचायत है उसको कई माइनों में इस ग्राम सभा की अनुमती लेनी पड़ती है कहने का मतलब यह है कि यहां की जो ग्राम सभा है इन इलागों की उसको जादा पावर है उसको जादा पावर है और कई बार जो क्योंकि ग्राम पंचायत है तो जो ग्राम पंचायत है वो इन से कई बार अरुमती लेना पड़ता है इनको कि हमको ये काम करना है तो इसके पीछे विचार क्या है इसका विचार ये है कि जो स्थानिय परंपरा है वो बची रहे और आज जो हम निलवाचन की पक्रिया अपना रहे उससे इन यहां के लोगों को क्योंकि यह ट्राइब्स हैं इनको पता चले कि यह क्या चीज़े हो रही हर एक स्टेट में इलेक्शन कमिश्णर है राज चुनाव आयूक्त अब आपने कहा कि भाई तीन लेवल के स्थानी चुनाव होने है स्थानी निकाए के चुनाव होने यह चुनाव कौन कराएगा तो इसके लिए यह जो आयूक्त है हर एक प्रदेज जैसे मैं एक्जामब लिल रहा हूँ 36 गड़ का अब ये 36 गड़ की जमेदारी बन जाती है कि वहाँ पर एक स्टेट इलेक्शन कमिशनर हो मतलब राज चुनाओ आयुक्त हो अब ये आयुक्त साथ की जमेदारी क्या है उनकी जमेदारी ये है कि पहले तो पंचायती राज सलस्थाओ के चुनाओ कराएंगी वो जितने भी स्टानी निगाई के है पहले कोन करता था ये पहले ये कराते थे स्टेट जैसे 36 गड़ सरकार है ना उसका प्रशासा नहीं कराता था लेकिन अब भारत में जैसे हंदुस्थान में एक चीफ election commissioner है election commissioner of India के उसी तरीके से एक autonomous क्योंकि election commission of India किसी के अंतरकत नहीं आता है वो ये autonomous है इसी तरीके से एक और सलस्था यहां बनाएगे इस state में जो खुद भी autonomous रहेगी मतलब इसका ना सरकार से relation है किसी से relation है और ये एक स्वतंत्र यहां पर एक चुराव अधिकारी होगा लेकिन ध्यान रहे यह जो चुराव है यहां पर जो हो रहे उसका और जो हमारा National Election Commission of India है उनका आपस में कोई संबंद नहीं है ये अलग है ये अलग है बिलकुल कोई की काम में कोई अधिकार क्षेत्र कोई कॉमनलाटी नहीं है इनका कीवल काम है इनका काम है जो बड़े-बड़े चुनाव कराना जैसे विधायक के हो गए या आपके MP's के हो गए आप चुनाव और फिर राश्पति उप्राश्पति वित्यायोग है पैसा पैसा यहाँ पर उसकी बात हो रही है तो हर एक प्रदेश अब अपनी इसामपल लेते हैं चलिए जहरखट का अब ये सरकार जहरखट की जरूरी हो जाता है कि हर पांच साल के लिए एक स्टेट का वित्यायोग मतना फिनेंस कमिशन जो होगा स्टेट फिनेंस कमिशन इनको बनाना ज़रूरी है ये क्या करेगा जो स्थानी शासन है जैसे जो ग्राम बंचायत है जो ब्लाग या तालू का है नगर निगम जो है खेर हम तो 73 पे की बात कर रहे है चोहतर पे नहीं गए तो नगर निगम नहीं आएगा इसमें हम गाओं की बात कर रहे है तो यहाँ पर इनके जो माली हालत है इनके पास कितना पैसा है कितना गया कितना आया उसका जाइजा कोल लेगा उसके बारे में जनकारी वोन रखेगा स्टेट फिनेश कमिशन तो ये इसका आयो का काम क्या है एक तरफ तो यह आयोग एक तरफ प्रदेश और स्थानी शासन की विस्थाओं के बीच एक तो यह हो गया और दुसरी तरफ शहरी और ग्रामिर स्थानी शासन की संस्थाओं के बीच राजस्व के बटवारी का पुनरवा अबलोकन करेगा इसका मतलब कि भई स्टेट में कुछ पैसा आया स्टेट ने जहरगंड ने कुछ पैसा लिया अब कितना पैसा यहाँ पर गाउं में जाना है कितना पैसा जो क्योंकि नगर निगम वगरा भी तो है जो आपके गाउं में नहीं जहर में है नगर पाली का नगर निगम तो उसके लिए कहां पैसा जाना है कैसे पैसे जाना है यह सब इनका काम है किसका काम है राजजवित आयोग का पैसे का डिस्टिब्यूशन पैसा सही जा रहा है नहीं जा रहा है अब हम बात करेंगे 74 संशोधन की 74 संशोधन क्या कहता है 74 संशोधन जो है जो हुआ समिधान में उसका relation है शहर से वदर शहरी स्थानी निकाया हमने गाउं की बारें बात कर ली पचाती राजिवस्था की बात कर ली यहाँ पर हम बात कर रहे हैं नगरपालिका की नगरपालिका की तो भारत की जणगर्णा में शहरी इलाके की परिभाशा किस तरीके से है एक शहर कब हो जाता है एक गाउं कब शहर हो जाएगा पहली चीज़ कम से कम 5000 की जनसंख्या हो यहाँ पर कम से कम 5000 की minimum इससे नीचे नहीं होने चाहिए दूसरा यह है कि इस इलाके में जो काम का जी पूरुष है जो लोग काम करते हैं कम से कम 75 प्रतिशत खेती बाड़ी के काम से अलग माने जाले वाले पेशे में हो 75 से उपर खेती बाड़ी के अलावा हो खेती बाड़ी में ना हो मतलब एक तो यह हो गया तब शहर की बात हो गई फिर उसका है कि जो population density है एक वर के किलोमेटर में वन किलोमेटर वन किलोमेटर के दाइरे में कम से कम 400 लोग रहते हो अगर यह चीनों चीज आ गई तो अब यह जो इलाका है जो भी इलाका था वो शहर कहलाएगा 2001 की अगर मैं बात करूँ आपसे तो 2001 में भारत की 28 प्रतिशन जट संक्या शहरी इलाके में रहती है अब थोड़ा इसमें कुछ और चीज बतना चाहूँगा कि जो टाउन और सिटीज होते हैं शहर और जो हम कजबा कहते हैं एक लाक इसके लिए क्या है पॉप्लेशन जिसमें एक लाक है उसको हमने और कटेगराइस किया उसको कहा क्लास वन टाउन्स जाँ सिटीज 46 सिटीज ऐसी हैं जिनकी पॉप्लेशन एक मिलियन मत्ता होता 10 लाक इसको मिलियन प्लस यूएज कहते है सिटीज तीन ऐसी सिटी है जिसमें दस मिलियन से ऊपर है इसको मेगा सिटीज कहते है गेटर मुंबई हो गया डेली और कलकता तो ये कुछ मैंने जनकारी लिये था आपके काम आएगी इसके लावा बहुत सारी रूपों में जो 74 संशोधन है उसमें वो सारी चीजे हैं जो 73 संशोधन है मतलब 73 में जो थी वो सारी 74 में है बस ये जो है गाओं के लिए है ये शेहर के लिए है बस आपको इतना आपतर इसमें समझना है तो 73 और 74 जो संशोधन है उसका क्रियानवन हम अब करेंगे इसमें हम देख चुके हैं कि कैसे हम शहरी लाके के बारे में जो संशुधन हुआ उसको समझते हैं एक शहर कि इसको माना जाएगा पांच हजार कम से कम जनसंक्या हो 25 प्रतिशत खेती बारी में हो कम से कम 75% या उससे उपर लोग बगैर खेती बारी वाले काम में हो 400 जो है डेंसिटी हो एक 1 किलोमेटर बाव 1 किलोमेटर में इससे ज़्यादा जनसंक्या अगर हो तो वो शहर आ जाता है तो हमने देखा कि 73 वा और 74 जो संशुधन है वो अल्मोस्स सेम है लेकिन 74 संशुधन में हमने बाद की शहरी लागों की 73 में हमने बाद की जो गाउं के अलाके है तो 73 वा और 74 संशुधन उसका करियानवन कैसे हुआ या फिर इसका जो एक्जिक्यूशन है सभी प्रदेश जितने भी स्टेट है जितने भी स्टेट्स है इन्हों ने जो 73 वा 73 वा संशुधन है उसको लागों करने के लिए कानून बना दिये इसके कानून बन चुके है आज की बात करें तो जिला पंचायत की संख्या मैया ये लेटेस नमबर आपके सामने यहाँ पर है यहाँ पर कितने कैसे लोग है जैसे हे एक ग्राम पंचायत फिर व्लाग पंचायत फिर जिला पंचायत ती है यह आपका शुरुआती लेवल है फिर उसके बाद सेकंड लेवल फिर हायस लेवल जो जिला पंचायत है तो आप देखे करीबन 31 लाख के उपर लोग हैं इन सब में पुरे देश की बात करें 31-32 लाग बहुत बड़ी बात होती है तो आज जो जिला पंचायद की संख्या है उसमें करीब 500 जो जिला जो ब्लॉक लेवल है जिसे हम कहते हैं मद्देवर्थिया प्रखंडस थरी है पंचायद की संख्या यह है कम से कम आप देखें जिला पंचायदों की संख्या कितनी हो गई 500 जो मिडिल लेवल की हो गई करीबन 6000 जो मिडिल लेवल की हो गई जिसको हम ब्लॉक पंचायद कहते हैं इसके अलावा 2,50,000 लोग 2,50,000 नहीं है यह है 2,50,000,000 यह क्या होगा है यह ग्राम पंचायद जी पिरिवल की दाओ तो इतनी संख्या भी है शेहरी भारत में 100 से ज़्यादा नगर निकम है अगर हम शेहर की बात करें तो 100 से ज़्यादा आपको नगर निकम मिलेंगे 1400 नगर पालिका है और 2,000 यह नगर पंचायद नगर पंचायद मौजूद है हर 5 साल में इनके लिए चुनाओं होता है और जैसे मैंने आपको बताया तकरीबन 32 32 लाक सदसे पुरे देश में चुने जाते हैं इन अलग-अलग स्थानी निकायों में अगर हम पूरे के पूरे MP विला ले पूरे के पूरे जो विधायक है उनको विला ले जो हम MLA कहते तो उनकी संख्या होती है 5,000 से भी कम अब आप देखे जो विधायक है MP है वो 5,000 से कम लेकिन जो पूरे स्थानी निकायों में जो निर्वाचिस सदस्य है 32,000 से उपर है एक अच्छी बात इसमें ये है कि महिलाएं बहुत बड़ी संख्या में 32,000 का आंकड़ा है इसमें बहुत बड़ी संख्या में महिला अध्यक्ष भी है सरपंच भी है ऐसे जगा अब अध्यक्ष है यहाँ पर वो हेड है, सरपंच है तो आज कम से कम 200 महिलाएं ऐसी है जो जिला पंचायत की अध्यक्ष है 2000 महिलाएं जो 2000 महिलाएं प्रखंड याने की तालुका ब्लॉक पंचायत इसकी अध्यक्ष है किस लेवल की 200 यहां हो गया 2000 यहां हो गये उसके बाद ग्राम पंचायत की बात करते है ग्राम पंचायद मक vibe जो हमारा सबसे तीसरे स्थर पहाता था सबसे लो लिवल पे जो आता है बहुत ज़्यादा फाइन लिवल पे जो आता है इसमें 80,000 80,000 से जादा महिला सर्पांच है नगर-्दिकमों में 30-30 महिलाएं मेर हैं जो जितने ये पार्षर चुनते वो अपना एक नेता चुन लेते उतना एक हेड चुल लेते इसको महापौर कहते 30 महिलाएं मेर नगरपालिका में 500 से ज़ादा महिलाएं अध्यक्ष है नगर पालिका में लगभग 650 नगर पंचायतों की जो प्रधानी है किसके हाथ में महिलाओं के हाथ में आप यह आखरा देख रहे हैं क्योंकि एक तो रिजर्वेशन है महिलाओं का एक तिहाई रिजर्वेशन है दूसरा S.C.S.T. में भी महिलाओं आ सकती है और तीसरा लोगों ने महिलाओं के तरफ अपना एक रिस्पेक्ट दी है या यह कहें कि एक वो क्योंकि उन्हें ऐसा काम कर दिया है जो हमने शुरुआद में दो गानिया देखी तो अपना विश्वास दिखाया है इनके उपर अनेक मामलों में हमने यह देखा कि महिलाओं की जो मौझूदगी है वो उन्होंने कई काम कराए ऐसे ऐसे काम जो बड़े मुश्किल थे और होता यह है कि लोग कोई नो कोई तरीका अपना लेते तो मानलीजेए यह एक reserve seat है महिलाओं के लिए तो यहां का एक नेता है एक नेता है जो इस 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 इलाके का पार्शद बनना चाहता है लेकिन होता क्या है कि यह तो महिला के लिए seat है तो ओपनी पत्नी को खड़ा कर देता है अब क्यूंकि लोग जानते हैं आपको और ये पुरा जोर लगाते है तो इनकी पतनी जीओ जाती है इनकी पतनी तो घर में बैठी रहती है अपना घर का काम करती रहती है लेकिन ये साथ असली कारिभार देखते हैं तो ये थोड़ा सा लोगोंने तरीका अपना लिया है इसके बारे में भी थोड़ा देखना पड़ेगा भारत की जनसंख्या में अगर देखा जा कितने SC-ST population पिर 2001 2011 का अकड़ा आपके सामने रखा हुआ है तो भारत की जनसंख्या में तकरीवन 16.2 ये अनुसोची जाती है SC है 8.2 प्रतिशत अनुसोची जन जाती है यानि कि ST जाती के लोग है तो स्थानी शासन के जो शहरी और ग्रामिंट संस्थाओं के निरवाची सदस्यों में इन समुदायों के सदस्यों की संख्या अगर हम देखें तो 6.6 लाग है आप जो 32 लाग की बात करते है करीवर हमने देखा इसमें 6.6 लाग करीवर 6.6 लाग की संख्या अनुसोची जाती है जन जाती के लोगों की है इससे क्या हुआ है इससे ये हुआ है कि हर एक आदमी चाहे वो किसी भी लेवल का हो चाहे वो किसी भी जाती प्रजाती को भी लाग करता हो सबका समान अल्मोस्ट प्रतिनित्व मिल रहा है जब भी लोगतंत्र को जादा सार्थक और ताकत से वंचित लोगों को ताकत देने की कोशिश होगी तो संगर्ष और तनाव होता है अब आपको पर एक एक इग्जामपल देता हूँ इसका क्या मतलब है अब एक इलाका है इस इलाके में एक स्सी सीट है महिला है महिला के लिए रिजावड है और स्सी सीट है तो ये जीद गई अब यहाँ पर कुछ ऐसे रहते है जो अगड़ी जाती की है ये पिछड़ी जाती की है अब इसमें क्या होता है कि कभी-कभी इनके उपर कुछ आक्षे प्लगा दिये जाते है मार्पीट हो जाती है कभी-कभी हत्या तक हो जाती है क्योंकि जो कुछ ऐसे लोग है मैं सबके बारे में नहीं कहूँगा जो ये पचा नहीं पाते हैं जो ये एगरी नहीं कर पाते हैं विश्वास नहीं कर पाते हैं कि हमें राज करने वाला या हमारी administration को देखने वाला कोई पिछडी जाती का है जब भी लोगतातर पर हम कोशिश करते हैं कि इन लोगों को marginalize लोगों को खास तर पे SCST हैं, मुसलिम्स हैं, इनको हम power दें या इनको किसी न तरीके से mainstream में लाएं क्योंकि ये जातियां, प्रजातियां बहुत सालों से, बहुत समय से एक तरीके से हाशे पर रही है लेकिन हमेशा इस पर संगर्ष होता है, तनाव होता है, क्योंकि majority जो है, वो कभी भी ये accept नहीं करती है, कि किसी minority या फिर किसी ऐसे को हमारे उपर राज करने के लिए क्योंकि समिधानी का अधिकार मिल चुका है, तो इसके लिए हमेशा तनाव होते हैं तो समिधान के संशोधन ने 29 विष्यों को जैसे मैंने आपको बताया था, 29 विष्यों को स्थानी शासन के हवाले किया है बहुत सारे प्रदेश है, उन्होंने अधिकांश विष्यल इन में से स्थानी निकायों को नहीं सौपे जो कि उन्हें सौपने थे स्थानी स्तर की जो जनता है उसके पास लोग कल्यान के कारेक्रम और संसाधनों के आबंटन के बारे में विकल चुनने की जादा शक्ती नहीं होती देखें कि आपने बना तो दिया है आपने ये जगा बना तो दी ये स्थानी शाचन है या पर ये राज करेगा इसके लिए प्टनाओ होने चाहिए छे मेने में स्थी आ सकता है स्थी आ सकता महीं नहीं आ सकती लेकिन में चीज ये होती है कि जो state है उसका कितना इसमें कोशिश है कितनी एक्टिवनेस है तो होता यह है कि हमने अक्सर देखा यहां पर clear लिखा हुआ है कि जो यह स्थानी है यह जन प्रतीग बनके रह गए कई लोग वालोचना करते हैं कि हर एक जो फैसला है वो फ्रादेशीक और केंट्री स्थर पर ही लिया जा रहा है और अगर मालीजे किसी central government ने जो फैसला किया state government ने जो लिख किया वो यह स्थानी निगावाले ने कर लिया तो अंतर क्या पड़ा सीधी चीज मान ली गई और संसाधन खास तोर पर जो संसाधन है यहाँ पर यह कि संसाधन मतलब क्या होता पैसा चाहिए resources चाहिए आदमी चाहिए वो सब इनको नहीं मिलते इसलिए इनके पास जादा विकल चुन्ने की शक्ति होती नहीं है क्योंकि आता तो यहीं से है शासन के निकाय जो एक स्टेट लेवल की जो निकाय है एक एजनसी की भूमी का निभाते है और केंद्र और राजसरकार के विकास कारेक्रमों को लागू करना यह इनका काम है और यह लागू करना जरी रखेंगे क्योंकि स्थानी रेवल पर तक पहुँचना चाहिए सेंटल गूर्मन ने कुछ किया आप स्टेट गूर्मन ने कुछ किया यह आपके विरे तक कहा तक पहुँचे कैसे पहुँचेगे तो हमारे उपर एक स्थानी निकाय भी होना चाहिए जो के होता है आपके घर में पानी नहीं आ रहा है, आपकी नाली फसी हुई है या आपके घर के सामने कुछ ऐसा हो गया तो आप किसको फोन करेंगे आप अपने गराम बजजायत वाले को फोन करेंगे या फिर पार्शत को फोन करेंगे यही तो होता है इसलिए गाव और शहर के लोगों को ये फैसला लेने का अधिकात होना चाहिए कि किस निती और कारेक्षा उन्हें अपनाना है कौन सी निती को नहीं अपनाना है ये ज़रूरी हो जाता है जब पावर होगी अगर अब सेट्रल गर्मनिया स्टेट गर्मने थोप दिया तब तो काम नहीं बनेगा ये तो हर चीज़ बाननी पड़ेगी तो लोगतंस की जो असली परिक्षा होती है जो असली उनकी परक है वो कानूनी प्रावधानों में नहीं बलकि इन प्रावधानों को असली जामा पहनाने से होती है अगर आपने श्तिहत अर्वा चोहत अर्वा संस्शोग्दन कर दिया आपने कहацию होने चाहिए आपने कहा इतना एक विट्वित बनेगा आपने कहा कि हस्तान तरिफ होना चाहिए कई सूचियों को यह सब कहां तो सही लेकिन इसका actual असली जामा पहनाने का मतलब यह होता है इसका actually execution भी तो होना है यह काम होना भी तो है केवल बात करने से या काम बनाने से नहीं होगा न तो यह थोड़ी सी इसमें चीज़े हैं फिर भी चीज़े अच्छी हो रही है अब हम बात करेंगे स्थाने शासन की इसको थोड़ा सा short में देखेंगे लेकिन यह हम लेंगे अगली बार तब तक शुक्रिया, मेरबारी आपसे देखिए